मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपना channel SK Sonu tech world में। दोस्तों, मैं आज आपको बता दूं कि इस वीडियो में हम आपके बहुत से comment का जवाब देने वाले हैं, तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक देखें। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी को दबाएं ताकि और भी आपको नई नई जानकारी मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। आज का पहला comment किए हैं यार भाई, comment किए हैं पार्ट वन में पास हूँ लेकिन पार्ट टू में प्रमोटेड है, तो पार्ट थ्री में एडमिशन होगा क्या? तो यार जी, मैं आपको बता दूं कि आपका एडमिशन ज़रूर होगा। आप जाएं कॉलेज में, एडमिशन हो रहा है और आप करा सकते हैं। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। पिंकी वर्मा comment की है, मेरा मार्कशीट कॉलेज में आया ही नहीं है, मैंने सारे एग्ज़ाम दिए थे, मैं क्या करूं, प्लीज़ बताइए मुझे। तो पिंकी जी, मैं आपको बता दूं कि ये तो कॉलेज ही बताएगा कि क्यों नहीं आया, क्या कारण है। आप जाकर कॉलेज में कांटेक्ट कीजिए और पूछिए कि मेरा मार्कशीट क्यों नहीं आया है। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। प्रतिमा कुमारी comment की है, पार्ट वन का रिजल्ट अठारह इक्कीस का कब upload होगा बताइए। तो प्रतिमा जी, मैं आपको बता दूं कि जैसा कि रिजल्ट प्रकाशित हुआ था तो बोला गया था कि तीन से चार दिनों के अंदर website पर इसको upload कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक इसके बारे में कोई सूचना यूनिवर्सिटी की तरफ से नहीं मिल रही है। जैसे ही मिलेगा कोई सूचना मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। शहबाज आलम comment किए हैं, सर jpu part three के एडमिशन में कितना फी लगेगा, प्लीज़ रिप्लाई। तो शहबाज जी, मैं आपको बता दूं कि एक कॉलेज ही बताएगा कि कितना फी कौन से कॉलेज में लग रहा है, तो कृपया आप जाकर कॉलेज में मालूम कर लें। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। छोटू कुमार comment किए हैं, दो हज़ार उन्नीस का नामांकन नहीं होगा क्या? तो छोटू जी, मैं आपको बता दूं कि अभी इसका कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं मिल रहा है। जैसे ही कोई नई इन्फॉर्मेशन मिलेगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। आदित्य कुमार comment किए हैं, पार्ट थ्री का फॉर्म कब से भराएगा? तो आदित्य जी, मैं आपको बता दूं कि अभी पार्ट थ्री में एडमिशन हो रहा है, पहले एडमिशन जाकर आप करा लीजिए। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। एपी यादव comment किए हैं, jpu part two में जो फेल है सर पार्ट थ्री में एडमिशन होगा या नहीं होगा?
तो एपी यादव जी मैं आपको बता दूं कि अगर आप पार्ट टू में फेल हैं तो मुझे बहुत कम ही चांस है कि आपका पार्ट थ्री में एडमिशन हो पाएगा, क्योंकि अगर आपका पार्ट टू में प्रमोटेड रहता तो आपका एडमिशन हो सकता था। लेकिन फिर भी आप अपने कॉलेज में जाकर इसके बारे में पूरी अच्छी तरह से जानकारी ले लें। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। सगुप्ता परवीन comment की है, पार्ट थ्री का एडमिशन कब होगा? तो सगुप्ता जी मैं आपको बता दूं कि एडमिशन चालू है, कृपया जाकर आप अपने कॉलेज में मालूम कर लें कि आपके कॉलेज में एडमिशन कब से शुरू होगा या हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। माँ जानकी फनी वीडियो comment किए हैं, मान लीजिए जो प्रैक्टिकल छोड़ दिया है वो क्या करेगा, प्लीज़ बताइएगा। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका प्रैक्टिकल छूट गया है तो आपका रिजल्ट नहीं आएगा, अगर रिजल्ट आता भी है तो आपका रिजल्ट प्रमोटेड रहेगा, आपको नेक्स्ट सेशन में फिर से एग्जाम आपको देना पड़ेगा। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। अपी कुमारी comment की है, जिसका रिजल्ट शो नहीं कर रहा है वो अंक पत्र कहाँ से देगा? तो अपी जी मैं आपको बता दूं कि आपके कॉलेज में मार्कशीट आ चुका है, तो आप अपने कॉलेज से जाकर मार्कशीट ले लें, उसके बाद ही आपका एडमिशन होगा। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। शैलेश कुमार शर्मा comment किए हैं, फॉर्म और एडमिशन दोनों एक साथ होगा क्या? तो शैलेश जी मैं आपको बता दूं कि अभी तो नामांकन ही हो रहा है, लेकिन फॉर्म कब से भराएगा इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है। चलिए अगला comment पढ़ते हैं। जितेंद्र निगम comment किए हैं, सत्र सही से चल रहा है या नहीं? तो जितेंद्र जी मैं आपको बता दूं कि अभी तो सत्र नियमित नहीं चल रहा है, हो सकता है कि जनवरी या फरवरी तक कहीं नियमित हो जाए, लेकिन अभी सत्र नियमित नहीं चल रहा है। तो फ्रेंड आज मैंने एक एक करके बहुत से comment का जवाब दे दिया हूं, तो आप लोग इसको अच्छी तरह से समझ लें। फिर भी कोई comment बच गया है तो आप फिर से comment करें, मैं ज़रूर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।